er cleanse real number chapter 1 the real number के पार्ट टू जिन्हों ने पहला पार्ट नहीं देखा है रीकेस्ट लीज़ीες वहस्ट टा फेर्स्ट पार्ट फीर्स्ट पार्फ फेर्स्ट में जो भी बताया गया था उसको एक बार तेख लीज्ये पर शेकिंड पार्ट में हम आज इकुलेट डिवीजन लेमा एकुलेट डिवीजन लेमा एंड डिवीजन अल्गोरिथम डिवीजन अल्गोरिथम यह करेंगे हम डिवीजन लेमा तो आपको कल भी बताया गया था डिवीजन लेमा के लिए यही होता है कि जो डिवाइजर है रमेंडर उससे शोटा होना चाहिए इतना सा ही यह लेमा है और इसके बिहाब पे आपका क्वेस्चन है एंसी आटी टेक्सबुक का वो पहला क्वेश सिर्प्चेट आपष यह तो पहला क्वेशन आ है मारे पास है यह था मैंमा करल मुद् साँन अ शोग्रुवरिपन तो पूंड शोग्राइज वहाइज ए विजापाव था मैंुर का क्वरिवीजन आं ओ इस इस एफ और शोगुर मैं पैज वे से इन दोनों का HCF find करना है by the division algorithm ठीक है जी division algorithm हम सब को आता है और division algorithm एक long division है जिसके बहाफे हमने इसका HCF find करना है long division सब को आती है ऐसे 225 135 135 135 1 135 0 और यह आगया हमारे पास 90 और इसको लिखना हमने कैसे है लिखना है 225 is equal to 135 multiply 1 135 multiply 1 plus 90 है एंड यो 90 है वो 225 से लेस है और 90 is less than 225 यह पहला स्टेप हो गया और दूसरे स्टेप के लिए इसके आगे हम ऐसे ही 135 135 1 90 5 4 45 तो यह हमारे पास आगया 135 is equal to 90 multiply 1 plus 45 that is 45 is less than 135 और थर्ड पॉइंट स्टेप हो है इसके इसे आगे ऐसे ही चलता जाएगा यह this is 90 45 to the 90 और यह बन गया हमारे पास 90 is equal to 45 multiply 2 plus 0 और 0 जो है वो 90 से चोटा है जब यह remainder 0 हो जाता है तो hcf find हो जाता है तो hcf is 45 hcf of 135 and 225 is 45 तो यह हमारा इतना ही इसका question था यह i hope so कि आपको समझ आ गया होगा इसके दो पाट और है ncrt textbook में और उनको आपने solve करना है आगे आते हैं next इसके question जो भी है वह बड़े important है तो यह divisibility test है कि is this divisible for this or not तो यह divisibility test है यह हमारे तो हमने यह बताना है कि यह जो भी जो भी इंटीजर हमें दिया गया है वह इसके साथ divisible है जहां नहीं है और कौन कौन सा divisible है और कौन कौन सा रमेंटर आता है क्या होता है सब कुछ इसमें हमने बताना है पहला question है हमारे पार शोड़ाइट अब्री पॉसितिव इवन इंपीजर अब्री पॉसितिव इवन इंपीजर of the form of the form 2q and every positive odd integer of the form of 2q plus 1 even integer जो होता है वो 2q plus 0 रमेंडर स्पोस्ज यहां पर 0 है 2q plus 0 देता है और और जो है 2q plus 1 देता है हमें भी पाता है कि एवन जो इंटीजर है वह agtुर्द miser होता है privilege चैक करनी है जो भी क्यों के साथ आगे लगा होता है कि हम्ने पीछे पालीलिवह यह साफ लिखा था कि कि जो हमारे पास डिवीजनलाय वह क्या बताता है कि हैं ऐसे किसी भी को डिबायाइड करते हैं अगर suppose यह A है यह B है यह Q है और यह R है तो हमारा क्या आता है अंसर क्या आता था B is equal to AQ plus R तो यही हमारा division algorithm है और लेमा हमें यह बताता है कि R is less than A तो यह लेमा है तो इतनी सी बात है तो इसमें हमारे पास यह हुआ कि इसका मतलब है कि यह के साथ divisible है और even percentages हम जानते हैं even and जो होते हैं वह तू के साथिभिजिबल होते हैं तो और जो होते हैं और तू के साथ divisible नहीं होते हैं two के साथ divide करो तो remainder कुछ ना कुछ देने का मतलब है कि two से चोटा देंगे two से teachable integer one है उसके बाद zero और zero आ गया तो वह divisible ओगया एगर one आता है तो फूर वह divisible नहीं है तो फूर उसका less चैसलक है है हमने यैट कर लिया कर लिएあの एंञी पॉशिटिवं होिट Чер एंडी अई हमने माल लिया कि एह हमारा को पॉशिती इंडीजर है तो कमें जिसको एंडिवाइड करना है ंडू के साथ तो इसको एंडिवाइड करना है वाई division algorithm तो a is equal to 2 multiply q plus r तो यह हमारे पास algorithm है जो b is equal to aq plus r तो हमने b की place पे a कर दिया यह a है यह b है हमने change किया वो हमारे पास कोई भी known values हो सकती है a b को change कर सकते हैं आप चाहो तो b b लिख सकते हो यहां पे नो problem तो यह हमारे पास algorithm आ गया तो algorithm और lemma क्या बताता है कि r is equal to 0 और 1 2 तो हो नहीं सकता क्योंकि r 2 से चोटा होना था यह हमाई algorithm ने बताया तो r is equal to 0 और 1 तो r की value 0 जा 1 हम fill कर देंगे तो अगर 0 फिल करेंगे when r is equal to 0 then a is equal to 2q plus 0 so a is equal to 2q और when r is equal to 1 तो a is equal to 2q plus 1 तो यह हमारे पास दो values इसकी आ गई और इसको हम even बोलेंगे और इसको हम odd बोलेंगे तो यह हमारे पास even होगी और यह वाले बार पास odd होगी odd ने एक one जो remainder दे दिया और even ने कोई remainder नहीं दिया means 0 remainder दिया यह इतना ही था आगे बाला देखते हैं next next हमारे पास show that any positive integer show that any positive integer is in the form of 3q form of 3q 3q plus 1 and 3q plus 2 for some integer q यह आपको समझी आ गया होगा मेरे ख्याल से यह वाला नंबर से इम डिवाइड कर रहे हैं और remainder से चोटा रहना चाहिए चोटा रहने का मतलब है कि 0 हो सकता है 1 हो सकता है 2 होगा 3 से चोटा होगा 2 1 and 0 बस same process है तो लेट अबी एनी इंटीजर by division algorithm division algorithm ने हमने बताया कि a is equal to 3q plus r तो a की value आएगी अगर हम ऐसे डिवाइड करते है a को 3 से तो यहाँ पे को quotient आएगा और यहाँ पे कोई remain रहेगा और इसको हमने इस से multiply करनी है और इसमें add करना है यही हमारा algorithm होता है a is equal to 3q plus r तो यह हमारी number one equation मनगी तो r की value अब लेमा क्या बता रहा है according to lemma r is equal to 0, 1 and 2 तो r की value हमारे पास 0, 1, 2 ही होने चाहिए तो when r is equal to 0 a is equal to 3q plus 0 so a is equal to 3q तो यह हो गया when r is equal to 1 तो a is equal to 3q plus 1 r की value number one में substitute करते जाना है r is equal to 2 3q plus 2 तो इन तीन forms में ही यह बनेगी तो यह हमारा second question था वो भी complete हो गया अभी next question देखते है show that any positive odd integer positive odd integer अब integer positive है और odd है odd का मतलब है कि जो two के table में नहीं divide होगा नहीं divide होने का decide करता है सिर्फ उसका remainder remainder ने यह बात decide करनी है कि remainder even आता है जा odd आता है remainder हमने even वाला reject करना है odd वाला रखना है इस बात की यही इसने यही बताया है odd and reason is in the form of 4q plus 1 4q plus 3 तो यह इस form में आएगा तो यह भी हमारे पास clear हो गया कि हमने ऐसे एक a integer लेना a b let a b any integer कोई भी integer है even odd का कोई चक्कर नहीं है कोई भी integer है a को हमने 4 से divide करना है 4 से divide करना है को कोशंट आएगा कोशंट के बाद कुछ remainder आएगा अगर remainder 0 आ गया तो यह 4 से divide होगा 4 से divide होने का मतलब even है अगर यह remainder 1 आ गया तो इसका मतलब remainder 0 आ गया sorry 1 आया 1 odd होता है हम सब को पता है कि तो इसका मतलब कि यह odd number होगा 2 आ जाएगा तो even हो जाएगा 3 आ जाएगा तो odd हो जाएगा 4 आने की possibility है नहीं है जाएगा तो यह इससे शोटा होना चाहिए था यह हमें division लेमा ने बताया according to division algorithm division algorithm हमें बता रहा है कि a is equal to 4 q plus r when r is equal to 0 1 2 3 तो यही possibility है r के आने की यह हमने हमें division लेमा ने बताया कि 0 1 2 3 इसकी possibility है अब 0 लिखेंगे a is equal to 4 q plus 0 तो 0 आ गया तो यह even हो गया even को हमने reject करना है even हमें चाहिए ने क्योंकि हमने order and deserve देना था तो next बाला आएगा a is equal to 4 q plus 1 तो यह बाली order हो गया तो यह बाला ठीक है बात a is equal to 4 q plus 2 यह भी even हो गया और मेंडर ने हमें बता दिया तो even है इसको नहीं हमने लेना a is equal to 4 q plus 3 तो यह भी order हुआ तो इसका मतलब यह भी सही है यह दोनों ही हमारे सही हो गया तो यह इस फॉर्म में आ गया 4 q plus 1 and 4 q plus 3 तो यह इस फॉर्म में आया तो यह हमारा ठीक हो गया तो इसी को ही हमने देखना है यह वाली चीजे यह odd हुआ और यह वाला even है यह वाली odd है तो यह वाली odd है अब आगे फोर्थ के तरफ चलते हैं शो दैट दिस्केर अफ एनी पॉसितिव इंटीजर शो दैट दिस्केर अफ एनी पॉसितिव इंटीजर इंटीजर is in the form of 3m 3m प्लस 1 अब क्यों के जगा पे m आ गया कोई प्रॉलम नहीं हमें q कोशन होता है m भी हमारे पास कोशन टी है for any इंटीजर m m कोई भी इंटीजर है 1,2,3,4 ऐसी कोई वैल्यू आएगी m की हमें इस बात से कोई इतराज नहीं है तो हमारे पास क्या है 3 के साथ हमने हमारे पास ये वाली चीज हम बाद में देखेंगे ये वाली चीज जो है square of any positive इंटीजर ये बाद में square वाला काम बाद में देखेंगे पहले यह बारी चीज़ देखनी है कि 3M है 3M है इसका मतलब कि divisibility 3 से है और M हमारे पास quotient की तरह हैं form करता है और quotient को हम quotient ही लेंगे let कर लिया let A be any positive integer तो A को हमने कोई भी positive integer ले लिया और A को positive integer लेने का बात है कि आगे क्या है हमारे पास by division algorithm by division algorithm हो क्या बताता है A is equal to 3Q plus R 3Q plus R है where R is equal to 012 R की value 012 हो सकती है और इसके बाद हमने इसको देखना है कि पहले हम हमने क्या देखना है कि हमारा according to question question क्या कहता है according to question question हमें बता रहा है कि ये वाली जो तीनों वैलीज है इनका सकेर करना है वो क्या आपका बतार है scaring both sides of equation 1, 2 and 3 respectively तीनों की ही हमने scaring करनी है ए इस इकल टू थ्री क्यू होल स्केर होल स्केर में इसका मतलब आएगा कि नाइन क्यू स्केर अब हम चाहिए थ्री बाहर कॉमन क्या चाहिए त्री बागे बीच में आएगा 3-3-9 नहीं रीजर भी हमारे पास है काम सारे पूरे रखे हैं हमने बड़ी भी आते हैं चलो त्री थ्री दन नाइन यहां बीच में आएगा 3 और Q स्केर और यह बन गया 3 और 3 Q स्केर को हम लिखेंगे M और वेर M is equal to 3 Q स्केर इसकी value हमने लिख दी यह हमारे पास जो पहली form थी यह वाली यह बन गही और second में put करेंगे अब according to second second वाला क्या बोलता है हमें कि यह वाली चीज A is equal to 3 Q plus 1 इसका भी स्केरिंग करनी है हमने स्केरिंग करेंगे तो यह बनेगा हमारे पास 9 Q स्केर प्लस 1 प्लस 2 A B 3 to the 6 Q अब हमने इन दोनों में से तो 3 common निकाल लेना है इन में से 3 common निकलेगा क्योंकि हमारे पास 3 का ही फंडा है 3 ही common निकालना है 3 common निकलेगा तो यह बनेगा 3 3 Q स्केर प्लस 2 Q और प्लस 1 तो यह हमारे पास बन जाएगा 3 M प्लस 1 where M is equal to M की वैलिव आएगी M is equal to 3 Q स्केर प्लस 2 Q यह हमारे पास M की वैलिव आगी अब हमारे पास जो 3rd last वाला है उसका भी हमने स्केर करना है ऐसी A is equal to 3 Q प्लस 2 whole स्केर दोनों तरफ ही स्केरिंग करनी है जैसे यह लिखा था स्केरिंग बोट साइज इसको भी स्केरिंग ही हमने करनी है यह बनेगा हमारे पास 9 Q स्केर प्लस 2 4 प्लस 3 to the 6 12 Q तो इन दोनों में से 3 कॉमन आता है और 4 हमारे पास जो है वो 3 से बढ़ा हो गया इसको होने नहीं देना है 9 Q स्केर 12 Q प्लस 3 प्लस 1 इसको यह इस फॉर्म में लिखना है इनको हमने अलग करना है इनको अलग करेंगे तो यह क्या बनेगा 3 इन में से कॉमन आएगा 3 Q स्केर 4 Q Q प्लस 1 प्लस यह वला 1 तो यह 3 M प्लस 1 तो यह भी 3 M प्लस 1 M की वैल्यू कोई भी हो सकती है M एनी अन्टीजर है M यहाँ पे आ गया M is equal to 3 Q स्केर प्लस 4 Q प्लस 1 यह M की वैल्यू है M की वैल्यू कोई भी आ सकती है M हमें कोई परेशानी नहीं जाता तो यह हमने देखा है कि इसको हम अगर डवाइड करते है सकेर के साथ कोई भी सकेर इंटीजर है तो उसको 3 के साथ डवाइड करेंगे तो हमेशा रिमेंडर रिमेंडर 1 चोड़ेगा जहां 0 तो 3 से डवाइड करने के लिए कोई भी नंबर हम लेगे उसका सकेर करना है और उसको 3 से डवाइड करना है उसका रिमेंडर ओल्वेज ली 0 आएगा जा 1 आएगा 2 कभी नहीं आएगा क्योंकि पॉसिबिलिटी थी रिमेंडर 3 आने की 0, 1, 2 और तूर मेंडर किसी भी हालत में नहीं आएगा यह हमारा इसका इतना ही काम था तो यह चार मैंने क्वेस्टिन आपको दिये हैं उसके बाद एक अब असाइनमेंट आपको दूँगा एक क्वेस्टिन आपको दूँगा कुछ करने के लिए जो आपने होमबर के फॉर्में करने है और कुछ समझ नहीं आएगा तो मुझसे पूछना है तो hope for the best कि आपको यह सारा समझ आ गया होगा कोई भी problem हो कोई परेशानी हो तो आप मुझसे कमेंट में और message में वर्टसेब में पूर सकते हैं मैं आपको जूर बताऊँगा Thanks, thanks and have a nice day